हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको तीन नक्षत्रों के बारे में जानकारी दूंगा और इन तीन नक्षत्रों का संबंध है बुध ग्रह से, और इन तीन नक्षत्रों में यदि लड़के और लड़की दोनों का जन्म हो, दोनों का मिलान हो रहा हो, तो ऐसी स्थिति में नाड़ी दोष नहीं लगेगा। अब इस विषय को ध्यान से पूरा समझेंगे, पूरा वीडियो देखेंगे, तभी आपको पता लगेगा कि क्या स्थिति है और तीन नक्षत्र कौन से हैं। हो सकता है इनमें से एक नक्षत्र आपका भी हो, क्योंकि यहाँ पर तीन राशियों की बात होगी, कर्क राशि, वृश्चिक राशि और मीन राशि, और इनसे जुड़े हुए तीन नक्षत्रों के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। अक्सर हम कंप्यूटर से गुण मिलान देखते हैं और वहाँ पर नाड़ी दोष जहाँ पर लिखा हुआ होता है या नाड़ी शब्द लिखा हुआ होता है, उसके आगे उसके आठ अंक लिखे हुए होते हैं और आठ में से यदि जीरो अंक मिले तो हम घर बैठे ही ऐसा मान लेते हैं कि अब तो नाड़ी दोष हो गया, इस मिलान को अब नहीं करना चाहिए। लेकिन यही हम गलती कर बैठते हैं और इस गलती से अच्छे-अच्छे मिलान हम छोड़ देते हैं। तो आज की इस स्थिति को आप समझें, बहुत ही साधारण सी स्थिति है। तीन नक्षत्रों का नाम लूँगा सबसे पहले। अब इसमें एक विशेष बात और है कि कर्क राशि, वृश्चिक राशि और मीन राशि तीनों राशियां ब्राह्मण वर्ण की राशियां हैं। ज्योतिष शास्त्र में लिखा है कि ब्राह्मण को नाड़ी दोष लगता है, लेकिन यहाँ पर एक बात और समझने की है कि जाति से इसका तात्पर्य नहीं है। आप जाति से ब्राह्मण हैं, इसका नाड़ी से कोई लेना देना नहीं है। हाँ, आपकी कुंडली में आपकी जो राशि है, चंद्र राशि अर्थात जन्म राशि, यहाँ राशि का सीधा संबंध आपकी जन्म राशि से है अर्थात चंद्र राशि से है, जिस आधार पर आपका नाम पंडित जी ने आपको नाम दिया है। तो कर्क राशि, वृश्चिक राशि और मीन राशि, ये तीनों राशियां ब्राह्मण वर्ण की राशियां हैं। फिर भी ऐसे कौन से नक्षत्र हैं उनमें नाड़ी दोष नहीं लगता है। एक एक नक्षत्र इन राशियों में से निकल कर आएगा। वैसे नाड़ी दोष अनेक परिस्थितियों में समाप्त हो जाता है, इसके बारे में मैं अनेक जानकारियां दे चुका हूं। आप चाहें तो वे सारे वीडियो नाड़ी दोष प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब बात करेंगे सबसे पहली राशि कौन सी है, कर्क राशि। अगर लड़के और लड़की, ध्यान से सुनिए और इस विषय को समझिए, लड़के और लड़की अब क्यों होता है, दोष क्यों नहीं लगता है, उसके बारे में भी इसी वीडियो में बताऊंगा। लड़के और लड़की दोनों का जन्म का नक्षत्र यदि आश्लेषा नक्षत्र हो, ध्यान से सुने, बहुत काम की बात कह रहा हूँ। यदि लड़के का नक्षत्र और लड़की का जन्म का नक्षत्र दोनों का आश्लेषा नक्षत्र हो तो ऐसी स्थिति में नाड़ी दोष नहीं लगेगा। तो लड़के का नक्षत्र भी आश्लेषा है, लड़की का नक्षत्र भी आश्लेषा है, 28 गुण मिल रहे हैं, केवल नाड़ी दोष के कारण आप विवाह नहीं कर पा रहे हैं तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, विवाह कर सकते हैं। चाहे लड़के का पहला चरण हो, लड़की का भी पहला हो, दोनों का एक ही चरण क्यों ना हो आश्लेषा नक्षत्र का, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। तो आश्लेषा नक्षत्र, इसका स्वामी बुध ग्रह होता है और यह आश्लेषा नक्षत्र कर्क राशि में आता है। तो इस बात को समझना बहुत जरूरी है। डी, डू, डे और डो, ये चार अक्षर इसमें आते हैं आश्लेषा नक्षत्र में। तो अब इसको आपने समझ लिया। अब इसके बाद दूसरा जो नक्षत्र है वह आएगा वृश्चिक राशि में। वृश्चिक राशि में एक नक्षत्र आता है जिसका नाम है ज्येष्ठा नक्षत्र। ज्येष्ठा नक्षत्र में हर नक्षत्र के चार चरण होते हैं। इसके चारों चरण वृश्चिक राशि में ही होते हैं। इससे पहले मैंने आश्लेषा नक्षत्र बताया, यह भी कर्क राशि में आता है। इसके चारों चरण कर्क राशि में होते हैं। लेकिन दूसरा नक्षत्र कौन सा है? ज्येष्ठा नक्षत्र। इसका स्वामी भी बुध ग्रह है। इसके चारों चरण किस राशि में आते हैं? वृश्चिक राशि में। अब लड़के का जन्म भी ज्येष्ठा में है, लड़की का जन्म भी ज्येष्ठा में है, तो ऐसी स्थिति में नाड़ी दोष बिल्कुल नहीं लगेगा, चाहे दोनों का एक ही चरण क्यों ना हो। तो आप, आपको क्लियर हो गया कि अगर लड़के और लड़की दोनों का ज्येष्ठा नक्षत्र है, चाहे दोनों का एक ही चरण है, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा, ऐसा ज्योतिष शास्त्र में लिखा है। ज्येष्ठा नक्षत्र के बारे में तो अनेक शास्त्रों में आपको, अनेक ज्योतिष की पुस्तकों में इसको आप पढ़ सकते हैं, मिल जाएगा। जो भी मुहूर्त प्रकरण है या जहाँ पर मेलापक की पुस्तकें हैं उसमें ज्येष्ठा नक्षत्र के बारे में अवश्य मिलेगा। इसके अलावा आश्लेषा नक्षत्र के बारे में भी लिखा है, अगर आपने ध्यान से नहीं पढ़ा है तो मुहूर्त और मिलान की जो पुस्तकें हैं उनको ध्यान से टटोलें, पढ़ें, उसमें यह विषय मिल जाएगा। अब तीसरा और अंतिम, इसके बारे में मैं जानकारी हालांकि पहले भी दे चुका हूं, यह है मीन राशि में रेवती नक्षत्र। ज्येष्ठा नक्षत्र मैंने जो बताया वृश्चिक राशि में, इसमें चार अक्षर आते हैं, नो, या, यी, यू, ये चार अक्षर आते हैं। रेवती नक्षत्र मीन राशि में आता है।
इस नक्षत्र का स्वामी भी बुध है और यदि लड़के और लड़की दोनों का जन्म रेवती नक्षत्र में हो तब भी नाड़ी दोष बिल्कुल नहीं लगेगा, चाहे दोनों का पहला चरण है, चाहे दोनों का दूसरा चरण है, कोई भी चरण है दोनों का। रेवती नक्षत्र अगर इनमें अगर दोनों का जन्म है तो ऐसी स्थिति में बिल्कुल भी नाड़ी दोष नहीं लगता है। यह मीन राशि में आता है। इसमें चार अक्षर आते हैं, नाम के अक्षर, दे, दो, चा और ची। इस पे नाम रखा जाता है बच्चे का जिसका जन्म हुआ है। तो कुंडली मिलान करते समय इन तीन नक्षत्रों को देखें, इस पर ध्यान देवें। अब इसका कारण क्या है? इन तीनों नक्षत्रों का स्वामी बुध ग्रह है और बुध सौम्य ग्रह है। ऐसी स्थिति में शास्त्रकारों ने लिखा है कि इन नक्षत्रों में यदि दोनों का जन्म है, मिलान कर रहे हैं, 28 गुण मिल रहे हैं, तो नाड़ी दोष देखने की आवश्यकता नहीं है। तो यह विषय आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें, क्योंकि ऐसे बहुत से दर्शक हैं जो इस नाड़ी दोष से संबंधित परेशान हैं या नाड़ी दोष देखते ही परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे वीडियो अगर आपके पास आते हैं तो आगे से आगे शेयर करते रहें ताकि उन तक भी यह जानकारी पहुंचे। इसके अलावा बहुत सारी जानकारियां मैं नाड़ी दोष के बारे में दे चुका हूं, प्लेलिस्ट में उस वीडियो को अवश्य देखें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।